दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों घटना चक्र सामान्य अध्ययन पूर्वावलोकन श्रृंखला में प्रस्तुत है भारत के भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन, जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं। इस वीडियो में हम मृदा से संबंधित विविध प्रश्नों, अम्लीय और क्षारीय मृदा तथा मृदा अपरदन और सुधार से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो मृदा से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। दोस्तों राष्ट्रीय मृदा सर्वेक्षण और भूमि उपयोग नियोजन ब्यूरो के नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार जो लाल मिट्टी है वो भारत के लगभग 8.7 लाख वर्ग किलोमीटर और 26.8% क्षेत्र पर विस्तारित है। लाल मिट्टी का निर्माण जो है जलवायु परिवर्तनों के परिणाम स्वरूप रवेदार और कायांतरित शैलों के विघटन और वियोजन से होता है। इस मिट्टी में सिलिका और आयरन की बहुलता होती है। लाल रंग इसका फेरिक ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है, लेकिन जलयोजित रूप में ये पीली दिखाई देती है। दोस्तों लाल मिट्टी मुख्यतः पश्चिमी तमिलनाडु, कर्नाटक, दक्षिणी महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, ओडिशा और छोटा नागपुर पठार क्षेत्र झारखंड में पाया जाता है। इसके अलावा पर्वतीय मिट्टियां हिमालय क्षेत्र की घाटी और ढालों पर 2700 मीटर से 3000 मीटर की ऊंचाई वाले भागों में पाई जाती हैं। ये अपरिपक्व मिट्टी है। दोस्तों आप जान लीजिए कि मरुस्थली मिट्टी जो होती है उसका विकास शुष्क और अर्धशुष्क जलवायु दशाओं में हुआ है। ये राजस्थान, सौराष्ट्र, गुजरात, कच्छ और दक्षिणी पंजाब क्षेत्र में पाई जाती है। ये मिट्टी रेत और बजरी से युक्त है, जिसमें जैव पदार्थ और नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है। दलहनी फसलें आप जानते भी हैं, वायुमंडलीय नाइट्रोजन स्थिरीकरण के द्वारा मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर करती हैं और मिट्टी में नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने वाली प्रमुख फसलें alfalfa, dry beans, garbanzo beans, मटर, सोयाबीन और उड़द इत्यादि हैं। आइए प्रश्नों पर आते हैं। पहला प्रश्न है कि मिट्टी और संबंधित राज्य का मिलान करना है। जलोढ़ मिट्टी ये उत्तर प्रदेश में, काली मृदा महाराष्ट्र में, लाल मृदा आंध्र प्रदेश में और मरुस्थली मृदा राजस्थान में पाई जाती है। तो सही सुमेलन 2, 3, 4 और 1 हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी में किसकी मात्रा अधिक होती है, आपको बताना है। एल्यूमिनियम, कैल्शियम, नाइट्रोजन या फास्फोरस। तो सही उत्तर कैल्शियम। देखिए पश्चिमी राजस्थान के अंतर्गत जैसलमेर, बीकानेर, बाड़मेर, जालौर, जोधपुर, गंगानगर, सिरोही, झुंझुनू, पाली और सीकर जिले आते हैं। इन जिलों की मिट्टी चूना यानी कैल्शियम के लवण आधारित क्षारीय होती है और इस क्षेत्र की मिट्टी में कैल्शियम की मात्रा अधिक पाई जाती है।
अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी फसल मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है? आलू, सोरघम, सूरजमुखी या मटर? तो मटर दलहनी फसल है। आप जानते हैं कि दलहनी फसलें वायुमंडलीय नाइट्रोजन स्थिरीकरण के द्वारा मृदा को नाइट्रोजन से युक्त कर देती हैं। मिट्टी में नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने वाली प्रमुख फसलें alfalfa, dry beans, garbanzo beans, मटर, सोयाबीन, उड़द इत्यादि हैं। तो विकल्प डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भूमि की उर्वरता बढ़ाने के लिए कौन सी फसल उगाई जाती है? आपको बताना है। गेहूं, चावल, उड़द या गन्ना? तो सही उत्तर उड़द है। दोस्तों, भूमि की उर्वरता बढ़ाने के लिए उड़द की फसल उगाई जाती है। कभी-कभी इसका हरी खाद के रूप में भी उपयोग किया जाता है। अगला है, भारत के कुछ भागों में यात्रा करते हुए आप देखेंगे कि कहीं-कहीं लाल मिट्टी पाई जाती है और मिट्टी के लाल रंग का कारण क्या है? तो सही उत्तर है फेरिक ऑक्साइड की विद्यमानता। दोस्तों, लाल मिट्टी जो है फेरिक ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होती है और इसमें लौह अंश की अधिकता पाई जाती है। लाल मिट्टी का निर्माण जो है जलवायुविक परिवर्तनों के परिणाम स्वरूप रवेदार और कायांतरित शैलों के विघटन और वियोजन से होता है। इस मिट्टी में सिलिका और आयरन की बहुलता होती है। इस मिट्टी का लाल रंग फेरिक ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है, लेकिन जलयोजित या जल मिलने पर ये पीली दिखाई देती है। अगला प्रश्न है, भारतीय मृदाओं में जिस सूक्ष्म तत्व की कमी है वो कौन सा है? देखिए, तांबा, लोहा, मैग्नीज या जस्ता। तो सही उत्तर जिंक या जस्ता की कमी है भारतीय मृदाओं में। भारतीय मृदाओं में सूक्ष्म तत्वों में जस्ता यानी जिंक की अधिक कमी होती है। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है, आप देख सकते हैं। कथन है कि हिमालय की मिट्टियों में ह्यूमस प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, ये सही नहीं है। कारण है कि हिमालय में सर्वाधिक क्षेत्र वनाच्छादित है, तो ये आपका सही है। दोस्तों, कथन गलत लेकिन कारण सही है, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। हिमालय की मिट्टियों में ह्यूमस का अभाव रहता है, जबकि हिमालय में सर्वाधिक क्षेत्र वनाच्छादित है, तो कथन गलत जबकि कारण आर सही है। अगला प्रश्न है, करेवास मृत्तिका जो जाफरान या केसर के एक स्थानीय प्रकार के उत्पादन के लिए उपयोगी है, ये कहाँ पाई जाती है? तो करेवा मिट्टी या करेवास मृत्तिका ये दोस्तों आप जान लीजिए कश्मीर हिमालय में पाई जाती है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। जाफरान या केसर की खेती के लिए कश्मीर घाटी प्रसिद्ध है, जो करेवा मिट्टी या बुदूर में उपजाई जाती है। ये ताजे जल के द्वारा जमा की गई मिट्टी है।
अगला प्रश्न है, महत्वपूर्ण प्रश्न है कि पौधों को सबसे अधिक पानी किस मिट्टी में मिलता है? चिकनी मिट्टी, पांशु मिट्टी, बलुई मिट्टी या लोम मिट्टी में? तो सही उत्तर चिकनी मिट्टी। चिकनी मिट्टी में जल धारण की क्षमता सबसे अधिक होती है, इसलिए पौधों को सबसे अधिक पानी इसी मिट्टी में मिलता है। चिकनी मिट्टी में 50 प्रतिशत से कम गाद, 50 प्रतिशत तक मृत्तिका व बालू की कुछ मात्रा पाई जाती है। इसमें वायु का आवागमन कम होता है, जिससे जल क्रांति हो जाती है। अगला प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, निम्नलिखित में से किस कण का व्यास दशमलव शून्य शून्य दो मिलीमीटर से कम होता है, आपको बताना है। तो सही उत्तर मृत्तिका का ऑप्शन ए। मृत्तिका यानी क्ले का व्यास दशमलव शून्य शून्य दो मिलीमीटर से कम होता है, जबकि गाद का व्यास दशमलव शून्य शून्य दो मिलीमीटर से दशमलव शून्य छः मिलीमीटर के मध्य और महीन बालू या रेत का व्यास दशमलव शून्य छः मिलीमीटर से दो मिलीमीटर के मध्य होता है। अगला प्रश्न है, मटासी मिट्टी के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? मटासी मिट्टी, देखिए यहाँ पर है, ये मिट्टी अधिकांशतः भाटा मिट्टी की अपेक्षा अधिक तथा कन्हार मिट्टी की अपेक्षा कम ऊंचाई पर पाई जाती है। ये मिट्टी कन्हार मिट्टी से कम उपजाऊ होती है। इस मिट्टी में लोहे की मात्रा अधिक होती है। इस मिट्टी में रेत की मात्रा अधिक होती है। तो मटासी मिट्टी के बारे में पहला कथन ऑप्शन ए जो है ये गलत है। मटासी मिट्टी को लाल पीली मृदा कहा जाता है। ये मिट्टी छत्तीसगढ़ के अधिकांश भाग में फैली हुई है। इस प्रकार की मृदा छत्तीसगढ़ के लगभग आधे क्षेत्र में फैली हुई है। ये अधिक ऊंचाई पर और अधिक जल निकासी वाले स्थानों पर पाई जाती है। इस मृदा में आयरन ऑक्साइड सबसे प्रचुर तत्व है। फेरस ऑक्साइड या फिर टू ओ थ्री की उपस्थिति इसे लाल रंग, जबकि फेरिक ऑक्साइड इसे पीला रंग देता है और धान के उपयोग के लिए ये प्रमुख मृदा है। अब आइए दोस्तों अम्लीय और क्षारीय मृदाओं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं। देखिए, जिस मिट्टी का पीएच मान कम होता है उसकी अम्लीयता अधिक होती है। पीएच मान कम होना मिट्टी की अम्लीयता को और पीएच मान अधिक होना मिट्टी की क्षारीयता को दर्शाता है। अधिक अम्लीय या अधिक क्षारीय मिट्टी सामान्य फसलों के लिए उपयुक्त नहीं होती है और सामान्य फसलें उगाने वाली मिट्टी का पीएच मान 6 से 7 के बीच होना चाहिए। आइए प्रश्नों पर आते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों, देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, निम्नलिखित कथन ऊसर मिट्टी के संबंध में है। यहाँ पर आपको तीन कथन दिए गए हैं और कोड के आधार पर बताना है कि कौन से सही हैं। चूने का प्रयोग कर इसे सुधारा जा सकता है, सही नहीं है। इस मिट्टी का पीएच मान सात से अधिक होता है, सही है। इस मिट्टी में धान की फसल उगाई जा सकती है। तो ऊसर मिट्टी के संबंध में कथन दो और तीन आपके सही हैं। ऊसर मिट्टी का पीएच मान सात से अधिक होता है। इस मिट्टी में जीवांश, नत्रजन और जिंक की कमी होती है। इसके उपचार के लिए पायराइट, जिप्सम और ढैंचा की हरी खाद का उपयोग किया जाता है।
इस प्रकार की भूमि पर ऊसर सहनशील धान की प्रजाति जैसे नरेंद्र शंकर ऊसर धान एक, ऊसर धान दो आदि उगाया जाता है। और चूने का प्रयोग ऊसर मिट्टी के उपचार की जगह अम्लीय मृदा के उपचार में प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, सामान्य फसलें उगाने के लिए उर्वर भूमि का पीएच मान कितना होने की संभावना है? तीन, चार, छः से सात या नौ, दस? तो सही उत्तर छः से सात। दोस्तों, मिट्टी का पीएच मान कम होना मिट्टी की अम्लीयता को और पीएच मान अधिक होना मिट्टी की क्षारीयता को बताता है। अधिक अम्लीय या अधिक क्षारीय मिट्टी सामान्य फसलों के लिए उपयुक्त नहीं होती है। सामान्य फसलें उगाने वाली मिट्टी का पीएच मान छः से सात के मध्य होना आवश्यक है। अगला प्रश्न है, तेजाबी मिट्टी को कृषि योग्य बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? आपको बताना है। लाइम, जिप्सम, कैल्शियम या वेजिटेबल कंपोस्ट? तो सही उत्तर लाइम। दोस्तों, तेजाबी या अम्लीय मृदा को कृषि योग्य बनाने के लिए सामान्यतः चूने का प्रयोग किया जाता है और मिट्टी के अधिक अम्लीय या अधिक क्षारीय होने पर ये सामान्य फसलों की कृषि के लिए उपयुक्त नहीं रहती है। अगला प्रश्न है, मिट्टी में खारापन और क्षारीयता की समस्या का समाधान क्या है? शुष्क कृषि विधि, खेतों में जिप्सम का उपयोग, वृक्षारोपण या समोच्च रेखाओं के अनुसार कृषि। तो मिट्टी में खारापन और क्षारीयता की समस्या का समाधान खेतों में जिप्सम यानी कैल्शियम सल्फेट का प्रयोग करके किया जाता है। साथ ही चूने की लीचिंग के लिए कम से कम एक फीट जल की आवश्यकता रहती है। अगला प्रश्न है कि इसका उपयोग मिट्टी की लवणता और क्षारीयता की समस्या का दीर्घकालीन हल है। रॉक फॉस्फेट, जिप्सम, खाद या यूरिया? तो सही उत्तर जिप्सम। दोस्तों, जिप्सम या कैल्शियम सल्फेट का उपयोग मिट्टी की लवणता और क्षारीयता की समस्या का दीर्घकालिक हल है। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक क्षारीय क्षेत्र पाया जाता है कहाँ पर? गुजरात में, हरियाणा में, पंजाब में या उत्तर प्रदेश में? तो सही उत्तर उत्तर प्रदेश राज्य में। दोस्तों, आप जान लीजिए कि वर्तमान में अगर जो देखा जाए तो क्षारीयता या लवणता से प्रभावित क्षेत्र गुजरात में सर्वाधिक है। जो है आप देखिए मरुस्थलीकरण एटलस के अनुसार गुजरात राज्य में सर्वाधिक वर्तमान में, वर्तमान स्थिति में गुजरात, उसके बाद हरियाणा, फिर उत्तर प्रदेश का स्थान आया आता है। तो लवणीयता से प्रभावित सबसे अधिक प्रभावित राज्य गुजरात है वर्तमान में। अगला प्रश्न है, भारत में लवणीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल कहाँ पर है? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, हरियाणा, गुजरात या महाराष्ट्र में। तो अभी अभी आपने देखा है भारत में लवणीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल गुजरात में है। अगला प्रश्न है, लवण प्रभावित मृदाओं का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला राज्य कौन सा है? तो सही उत्तर गुजरात हो जाएगा। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है।
अगले प्रश्न पर आते हैं, मृदा का लवणीभवन मृदा में एकत्रित सिंचित जल के वाष्पीकृत होने से पीछे छूटे नमक और खनिजों से उत्पन्न होता है। सिंचित भूमि पर लवणीभवन का क्या प्रभाव पड़ता है? तो सही उत्तर है, ये कुछ मृदाओं को अपारगम्य बना देता है। दोस्तों, मृदा का लवणीभवन या सेलाइन बिल्डिंग मृदा में एकत्रित सिंचित जल के वाष्पीकृत होने से पीछे छूटे नमक और खनिजों से उत्पन्न होता है और सिंचित भूमि पर लवणीभवन होने के कारण मृदाएं अपारगम्य बन जाती हैं। अब आइए मृदा अपरदन और सुधार से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं। दोस्तों, मृदा अपरदन या सॉइल इरोजन कैसे होता है? तो प्राकृतिक कारकों जैसे जल, वायु, पवन आदि के द्वारा मिट्टी के ऊपरी आवरण के क्रमिक कटाव और स्थानांतरण को मृदा अपरदन कहा जाता है। मृदा अपरदन के कई कारक होते हैं। एक तो वनों का विनाश करना या वनों का सफाई करना, अत्यधिक पशुओं का चारण, झूम कृषि, अवैज्ञानिक कृषि पद्धति, परिवहन और संचार के साधनों द्वारा प्राकृतिक अपवाह का अपवर्तन और अवरोध, अंधाधुंध खनन और भारत में मृदा अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र में चंबल और यमुना नदियों की उत्खात भूमि क्षेत्र, पश्चिमी हिमालय, छोटा नागपुर पठार क्षेत्र, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात के शुष्क क्षेत्र प्रमुख हैं। दोस्तों, आप जान लीजिए कि उत्खात भूमि क्या है, तो आप जान लीजिए कि जो अवनलिका अपरदन होती है, भारत में चंबल घाटी क्षेत्र में खोह खड्डों का निर्माण गली इरोजन या अवनलिका अपरदन के कारण होता है। अवनलिका सामान्यतः तीव्र ढालों पर होता है और वर्षा से गहरी हुई अवनलिकाएं कृषि भूमि को छोटे-छोटे टुकड़ों में खंडित कर देती हैं। आइए प्रश्नों पर आते हैं। भारत में निम्न में से किस क्षेत्र में मृदा अपरदन या सॉइल इरोजन की समस्या गंभीर है? ऑप्शन है मालवा पठार, शिवालिक पहाड़ियों के पाद क्षेत्र, दंडकारण्य या मेघालय पठार। तो सही उत्तर है शिवालिक पहाड़ियों के पाद क्षेत्र। इन विकल्पों में से शिवालिक पहाड़ियों के गिरपदी क्षेत्र में मृदा अपरदन की समस्या गंभीर है। इसके अतिरिक्त भारत में मृदा अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र चंबल और यमुना नदियों का उत्खात भूमि क्षेत्र, पश्चिमी हिमालय का गिरिपदी क्षेत्र, शिवालिक पहाड़ियों का पाद क्षेत्र, छोटा नागपुर पठार, ताप्ती से साबरमती घाटी तक का क्षेत्र जो कि मालवा पठार है, महाराष्ट्र का काली मिट्टी क्षेत्र और हरियाणा, राजस्थान और गुजरात के क्षेत्र इसमें शामिल हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में भारत का कौन सा क्षेत्र मृदा अपरदन या सॉइल इरोजन से अत्यधिक प्रभावित है? यहाँ पर देखिए, मालवा पठार, उत्तर प्रदेश तराई, आंध्र तटीय क्षेत्र या चंबल घाटी। तो सही उत्तर चंबल घाटी मृदा अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित है।
अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में मृदा अपरदन या मिट्टी के कटाव की समस्या है? आपको बताना है। तो सही उत्तर मुरैना में। ये एम पी पी सी एस से संबंधित है। दोस्तों आप जान लीजिए, मध्य प्रदेश में चंबल और अन्य नदियों द्वारा अवनलिका अपरदन के कारण मुरैना, भिंड और ग्वालियर जिलों में अधिकांश भूमि बीहड़ और बंजर हो गई है। अगला प्रश्न है, चंबल घाटी के खोह खड्डों के निर्माण का कारण किस प्रारूप का अपरदन है? ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो अवनलिका अपरदन या गली इरोजन जो है, ये आप देख सकते हैं खोह खड्डों के निर्माण का कारण है चंबल घाटी में। मृदा अपरदन मानचित्र को देखने से ये स्पष्ट है कि चंबल घाटी क्षेत्र में खोह खड्डों का जो निर्माण है ये अवनलिका अपरदन के कारण हुआ है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मृदा अपरदन प्रक्रिया या प्रोसेसेस ऑफ सॉइल एरोशन के सही क्रम को पहचानिए। तो सही क्रम आपको याद रखना है। देखिए, आस्फाल अपरदन, परत अपरदन, रिल अपरदन और अवनलिका अपरदन, ये मृदा अपरदन की प्रक्रियाओं का सही क्रम है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। दोस्तों आप देखिए, मृदा अपरदन की प्रक्रियाओं में सबसे पहले एस्फाल्स एरोजन है। ये वर्षा की बूंद के मिट्टी पर आघात से मृदा कणों के पृथक्करण को आस्फाल या बौछार या बूंदाघात अपरदन कहते हैं। परत या शीट इरोजन जब मिट्टी जल के साथ बहने लग जाती है। रिल इरोजन जब मिट्टी में छोटी और कम गहरी नालियां बनती हैं। अवनलिका अपरदन जब रिल अपरदन की नालियां बड़ी और विस्तृत हो जाती हैं। और स्ट्रीम चैनल इरोजन जब जल एक मोटी धारा के रूप में प्रवाहित होने लगता है और चैनल को तब तक अपरदित करता है जब तक कि वह स्थिर ढाल प्राप्त नहीं कर लेता है। अगला प्रश्न है, कृषि भूमि में किसके पौधे उगाने से भूमि का अपरदन अधिकतम तीव्रता से होता है? तो ऑप्शन है सोरघम, आलू, गेहूं या क्लोवर। तो सही उत्तर सोरघम। विश्व वन्य जीव कोष के एक विश्लेषण के अनुसार सोरघम या ज्वार किसी अन्य फसल की तुलना में भूमि अपरदन के लिए अधिक उत्तरदायी है। क्लोवर सबसे कम भूमि अपरदन करता है। अगला प्रश्न है, कौन सा तरीका मिट्टी की उर्वरता प्राप्त करने का नहीं है? फसल चक्र, मिश्रित खेती, बीज संशोधन या बहुफसली खेती। तो सही उत्तर बीज संशोधन। बीज संशोधन की विधि से उपज पर प्रभाव पड़ेगा किंतु मृदा की उर्वरता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, जबकि फसल चक्र, मिश्रित खेती और बहुफसली खेती के द्वारा मृदा की उर्वरता को पोषित किया जा सकता है।
अगला प्रश्न है, फसल चक्र आवश्यक है किसके लिए? पादपों में प्रोटीन वृद्धि के लिए, विभिन्न फसलों की प्राप्ति के लिए, मृदा की उर्वरा शक्ति में वृद्धि के लिए या मृदा की नमी को बनाए रखने के लिए। तो फसल चक्र या जो क्रॉप साइकिल है दोस्तों, ये मृदा की उर्वरा शक्ति में वृद्धि के लिए जरूरी है। किसी स्थान पर कई वर्षों तक लगातार एक ही फसल के बोने से वहाँ की मृदा में कुछ विशिष्ट पोषक तत्वों की कमी हो जाती है। फसल चक्र यानी फसलों में परिवर्तन के द्वारा मृदा की उर्वरा शक्ति में वृद्धि होती है और साथ ही ये कीट नियंत्रण में भी मदद करता है। अगला प्रश्न है, मृदा संरक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित प्रचलित पद्धतियों पर विचार कीजिए। पहला है सस्यावर्तन या फसलों का हेरफेर, बालू की बाढ़, वेदिका निर्माण, वायुरोध। भारत में मृदा संरक्षण के लिए उपर्युक्त में से कौन सी विधियाँ उपयुक्त समझी जाती हैं? तो बालू की बाढ़ और वायुरोध, दो और चार आपका सही है। दोस्तों आप जान लीजिए, मृदा संरक्षण के संबंध में इन प्रचलित पद्धतियों में सस्यावर्तन, वेदिका निर्माण और वायुरोध को भारत में जो है ये अच्छा समझा जाता है। यहाँ पर ऑप्शन, यहाँ पर ऑप्शन देखिए महत्वपूर्ण है। यहाँ पर एक तीन चार सस्यावर्तन, वेदिका निर्माण और वायुरोध, ये एक तीन चार को सही समझा जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में मृदा अपक्षय समस्या निम्नलिखित में से किन से संबंधित है, आपको बताना है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। भारत में मृदा अपक्षय समस्या किससे संबंधित है? तो आप देखिए, भारत में मृदा अपक्षय की समस्या जो है वो वनोन्मूलन से संबंधित है। वेदिका कृषि और उष्णकटिबंधीय जलवायु इसके लिए महत्वपूर्ण कारक नहीं है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों आप जान लीजिए कि भारत के जिन क्षेत्रों में वनोन्मूलन या वनस्पतियों का नाश किया गया है वहाँ मृदा अपरदन बहुत अधिक हो रहा है। इसका कारण ये है कि वायु वहाँ पर ज पेड़ पौधे मिट्टी की जड़ें को जकड़ी रहती हैं। जल और वायु मिट्टी का अपरदन वहाँ आसानी से नहीं कर पाते। इसके अलावा पेड़ों की तने पानी के बहाव को गति को कम करते हैं। स्थानांतरण कृषि से वनों का नाश होता है और मिट्टी कट जाती है। वेदिका कृषि मृदा अपक्षय की समस्या से संबंधित नहीं है और उष्णकटिबंधीय जलवायु भी मृदा अपरदन के लिए जरूरी नहीं है। मृदा अपरदन को रोका जा सकता है कैसे? तो देखिए, वनारोपण के द्वारा मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। मृदा संरक्षण के अंतर्गत वे सभी उपाय शामिल हैं जो मिट्टी को अपरदन से बचाते हैं और उसकी उर्वरता को बनाए रखते हैं। मृदा अपरदन को रोकने के कुछ प्रभावी उपाय में वृक्षारोपण सबसे महत्वपूर्ण और सशक्त उपाय है। सोपानी अथवा समोच्च रेखीय कृषि, इसके अलावा अतिचारण और स्थानांतरित कृषि पर रोक लगानी और मेड़बंदी, ये सभी महत्वपूर्ण हैं।
अगला प्रश्न है, मृदा क्षरण को रोका जा सकता है कैसे? तो आप जानते हैं मृदा क्षरण को रोकने का सबसे प्रभावी उपाय वन रोपण है। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है कि निम्नलिखित पद्धतियों में से कौन सी कृषि में जल संरक्षण में सहायता कर सकती है? भूमि की कम या शून्य जुताई, खेत में सिंचाई के पूर्व जिप्सम का प्रयोग और फसल अवशेष को खेत में ही रहने देना। तो ये तीनों ही कारक महत्वपूर्ण हैं भूमि में जल संरक्षण में सहायक। दोस्तों आप जान लीजिए, भूमि की कम या शून्य जुताई, खेत में सिंचाई के पूर्व जिप्सम का प्रयोग, फसल अवशेष को खेत में रहने देना, ये सभी ऐसी पद्धतियां हैं जो कृषि में जल संरक्षण में सहायता करती हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। भारत में मिट्टी के विविध प्रकार जैसे लाल मिट्टी, रेगिस्तानी मिट्टी, पर्वतीय मिट्टी, अम्लीय और क्षारीय मृदा तथा मृदा संरक्षण, मृदा अपरदन और मृदा संरक्षण के विभिन्न उपायों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन। ये प्रश्न प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं और आगामी परीक्षाओं के लिए अति संभावित और महत्वपूर्ण है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।